दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं टॉप फाइब फीचर्स ओफ प्लैटीना 100 जो की बजाज की तरफ से वन आफ ता बैस सेलिंग बाइक है 100cc कैटेगरी में दोस्तो चले सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ इसके पहले फीचर्स से जो की है इसकी लुक्स एड डिजाइन अगर आप 100cc कैटेगरी में एक स्लीक सी टॉलर स्टैंस या टॉलर अपिरेंस के साथ कोई बाइक लेना चाहते हैं तो डेफिनिटली प्लैटीना 100 आपके लिए एक बेटर आप्चन हो सकती है क्योंकि अगर आप इसपे बैठते हैं तो आपको ज़्यादा अपराइट पॉस्चर मल जाता है और उसी के साथ आपको ऐसा फील होता है कि किसी उची बाइक के उपर आप बैठे हुए हैं स्लीक सी लगती है, स्टाइलिश लगती है आप मुझे कमेंड करके बताइए कि आपको इसकी लुक्स और डिजाइन क्या सी लगती है देखने में चले दोस्तों बढ़ता हूँ मैं इसके नेक्स्ट फीचर की तरफ जो की काफी जादा इंपोर्टन फीचर है वो है सेकेंड इसका पर्फॉर्मेंस और इसका कमफर्ट अगर आप यहाँ पे कमफर्ट की बात करता हूँ सबसे पहले तो कमफर्ट के मामले में इसमें फ्रंट में आपको टेलिस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं जो की काफी अच्छी पर्फॉर्मेंस के साथ आते 135 mm hydraulic front telescopic suspension है rear में 110 mm के spring in spring suspension मल जाते हैं और comfortable ये bike आपको लगने वाली है किसी भी रास्ते से लेके जाएए किसी भी type के road से आप इसको आराम से लेके गुजरिए daily to daily normal commuting के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं अभी अगर मैं बात करता हूँ इसके performance की तो यहाँ पे 102cc का 4-stroke DTSI single cylinder electronic injection engine मिल जाता है जो की maximum power produced करेगा 7.9 PSG at 7500 RPM maximum torque यहाँ पे मिल जाएगा 8.3 Nm at 5500 RPM electric start के साथ ये bike आती है top speed की बात करता हूँ तो 90 km परावर तक की जो है वो top speed मिलने वाली है 4-speed के transmission के साथ ये bike आती है 11-liter की fuel tank capacity यहाँ पे मिल जाएगी एक चीज़ यहाँ पे और better हो सकता था कि tubeless tire मिल जाता तो और जी ज़्यादा अच्छा होता पर में भी price factor की होज़े से यहाँ पे आपको tubeless tire ही मिलता है अच्छी खासी ground clearance यहाँ पे मिलेगी जो की है 200 mm की तो काफी अच्छी ground clearance मिलती है अभी अगर मैं बात करता हूँ इसके next feature की तो वो है इसकी mileage दोस्तों यहाँ पे जो आपको mileage मिलने वाली है वो आप 70 plus का बड़े ही आराम से get कर सकते है क्योंकि 100cc की bike है कम power produce करती है तो आपको अच्छी खासी mileage आराम से यह दे सकती है mileage हमेशा हर वीडियो में मैं कहता हूँ कि आपकी उपर depend करता है 40 से 60 तक economy में अच्छी तरीके से write करेंगे तो better mileage देगी अगर आप ज़्यादा rough write करेंगे rough करके write करेंगे तो कम mileage देगी यह depend करता है how you write actually अब चलिए बढ़ते हैं हम इसके fourth feature की तरफ जो की है इसकी utility तोस्तों utility के मामले में आपकी platina 100 जो होने वाली है वो उसके पास एक बहुत बड़ा edge है कि आप इसको चाहे commuting के लिए चाहे office जाने के लिए या फिर delivery का काम करने के लिए या फिर कहीं आने जाने के लिए सामान ढोने के लिए यानि किसी भी आप work में किसी भी profession में किसी भी scenario में किसी भी situation में इसका इस्तेमाल इसका use कर सकते हैं maintenance कम होने वाली है तो खर्चा भी कम होने वाला है mileage अच्छी खासी मिलने वाली है तो definitely आपको यहाँ पे एक edge इस bike में देखने को मिल जाता है अब आते हैं हम अपने फिप फीचर की तरफ जो कि है इसकी pricing तो इसकी action room price जो आपको मिलने वाली है दोस्तों वो आप expect कर सकते हैं इसके base variant के लिए somewhere around 65,000 रुपीज के आसपास और इसकी on road price दोस्तों जो जाने वाली है जो आपको मिलने वाली है वो close to आराम से आपको मिल जाएगी 80,000 रुपीज के आसपास तो आप comment करके बताइए कि आपको ये bike क्यासी लगी है कौन कौन से features इस bike के आपको पसंद आए है तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को कीजिए like, share भी कर दीजिएगा मिलते हैं एक से अगले वीडियो में तब तक के लिए जहिंद वंदे मातरम